तो यहाँ पर हमारे पास है क्लास टेंथ एनसीईआरटी का मैथ और एनसीईआरटी के मैथ यहाँ पर हम देखने वाले हैं एक्सरसाइज पाँच दशमलव दो और पाँच दशमलव दो में क्वेश्चन नंबर हमारे पास है छः। तो देखो छः क्या है, प्रश्न संख्या छः क्या कह रहा है और हम बात करते हैं और समझते हैं इस प्रश्न को कैसे कर सकते हैं। तो छह नंबर के प्रश्न में फिर से हमारे पास क्या दिया हुआ है, एक एपी दिया हुआ है। तो देखो एपी क्या है हमारे पास, एपी जो दिया है वो हमारे पास है ग्यारह आठ पाँच दो, ये एपी हमारे पास है। ठीक है जी, हमने कहा एपी जहां से शुरू हो रहा है वो होता है एपी का प्रथम पद। मतलब अगर हम इसमें बात करें तो ए का मान यहाँ पर ग्यारह होगा, ये हो जाएगा तुम्हारा ए वन, ये ए टू, ये ए थ्री, ये ए फोर और इस तरह से चलता हुआ चला जाएगा। मतलब ये एपी का पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद है, यहाँ पर हमको पता है। देन अगर हमको डी निकालना है कॉमन डिफरेंस, तो ये निकालते हैं A two minus A one से। देखो ए टू का मान कितना है, आठ है, ए वन का मान कितना है, ग्यारह है, तो ये तुम्हारा डी का मान निकल के आ गया कितना, माइनस का तीन। दो बातें पता चल गई, ए का मान पता चल गया, डी का मान पता चल गया। यहाँ पर बोल रहा है कि ए, यह इसी क्या इसी एपी का कोई पद माइनस एक सौ पचास है या नहीं है, यदि है तो यह कौन सा पद है, यानी पद नंबर कितना है, कितने नंबर पर जाएंगे तो माइनस एक सौ पचास मिलेगा। इसका मतलब यह है, तो मान लेते हैं, माना कि एपी का एनवा पद, एपी का एनवा पद एक माइनस एक सौ पचास है। इट मीन्स कि ए एन बराबर हो जाएगा माइनस का एक सौ पचास, क्या हो जाएगा, ए एन बराबर माइनस का एक सौ पचास। अब समझो, अगर हम लिखते हैं ए एन बराबर तो फॉर्मूला बता दो, A plus N minus one into D होता है। अब हमारे पास ए एन मतलब ये तो दिया हुआ है माइनस एक सौ पचास, तो माइनस एक सौ पचास रख देंगे। ए का मान ग्यारह है plus N minus one, N हमारे पास है नहीं, डी हमारे पास है माइनस का तीन। एक बात बताऊं हमको, इसको उठा के इधर लेके आएंगे ग्यारह को, क्या हो जाएगा माइनस एक सौ पचास और माइनस ग्यारह बराबर में माइनस तीन को एन से गुना करेंगे माइनस तीन एन, और फिर माइनस तीन को माइनस एक से गुना करेंगे प्लस का तीन। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया बाबू कि माइनस थ्री एन, ठीक है, बराबर माइनस एक सौ इक्यावन और माइनस ग्यारह, इसको अगर सब्सट्रैक्ट जोड़ जुड़ जाएगा दोनों माइनस में है, ये होगा माइनस का एक सौ इकसठ, ठीक है। इस माइनस से तो माइनस, अच्छा यहाँ पर माइनस थ्री एन और प्लस थ्री भी तो है, प्लस थ्री, और ये बराबर में कितना हो जाएगा माइनस का एक सौ इकसठ। देखो <clears throat> यहाँ से क्या करना है, माइनस थ्री एन बराबर इस वाले तीन को अपन इधर शिफ्ट करेंगे, प्लस में है इधर आगे माइनस हो जाएगा, तो माइनस एक सौ इकसठ अब प्लस में तीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा प्लस में माइनस में तीन हो जाएगा। तो ये हमारे पास फाइनली क्या बच रहा है, माइनस थ्री एन बराबर माइनस एक सौ चौसठ। इसका मतलब हुआ ये, इसका मतलब हुआ कि यहाँ पर हम लिखेंगे तो थ्री एन बराबर हो जाएगा माइनस एक सौ चौसठ और बट्टे में माइनस का तीन, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया। क्या ये कटने वाला है तीन से? नहीं कटेगा। ये हमारे पास n बराबर आ रहा है एक सौ चौसठ बट्टे तीन और ये फ्रैक्शन है, लेकिन एपी का टर्म कभी भी फ्रैक्शन में नहीं आता है, इतनी बात हमेशा ध्यान रखो। इसलिए अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो ये माइनस एक सौ पचास जो है इस एपी का पद नहीं है। अगले।